दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में snapchat पर कुछ इस टाइप से प्रॉब्लम आ रही है, something went wrong, for example हम आपको यहाँ पे दिखा देते हैं इस टाइप से, oops something went wrong please try again later. और जब आप दोबारा ट्राई करते हैं थोड़ी देर बाद या फिर तुरंत ही, तो भी यही दिखाता है इस टाइप से। तो आप इसको कैसे सही करेंगे ताकि ये ना दिखाए, इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आप चले जाइए अपने फ़ोन में गूगल प्ले स्टोर पर, ठीक है। गूगल प्ले स्टोर पर आप जाने के बाद यहाँ पर ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिए snapchat, ओके। snapchat लिख करके सर्च करिए और यहाँ पर देखिए कि अपडेट आया है कि नहीं। अगर आपके में अपडेट आया है तो आपको अपडेट पे क्लिक करके अपडेट कर लेना है snapchat को, ओके। snapchat को अपडेट करने के बाद आप ओपन करके देखिए, कभी कभार छोटी मोटी प्रॉब्लम वगैरह ऐप में आ जाती है तो फिर उसको अपडेट करने पे सही हो जाती है। तो आप उसको ओपन करके देखिए, अगर तब आ रही है वही प्रॉब्लम, अगर सॉल्व हो जाती है तो, तो ठीक है, अगर तब भी आ रही है वही वाली प्रॉब्लम तो आपको क्या करना है, आपको चले जाना है अपने फ़ोन की सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने पर आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्क्रॉल कर लेना है और नीचे की ओर स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का। हो सकता है आपको app manager, app management type से दिखे, ओके। तो यहाँ पे आपको इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैनेज ऐप्स का, आप इस पर क्लिक करिए। मैनेज ऐप्स पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऐप्स की लिस्ट दिख जाएगी। आपको snapchat ढूंढ लेना है या फिर आप ऊपर लिख करके सर्च कर लीजिए। तो यहाँ पे हम snapchat लिख करके सर्च कर लेते हैं। ये रहा, आप इस पे करिए क्लिक। इस पे क्लिक करने पर आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा डाटा यूसेज का, आप इस पे करिए क्लिक। इस पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे दो ऑप्शंस दिखेंगे, मोबाइल डाटा एंड वाईफाई का। आपको ये दोनों पे क्लिक करके ऑन कर देना है। वैसे इस सेटिंग्स में कोई जाता नहीं है, लेकिन हो सकता है आपसे गलती से ऑफ हो गया हो, ठीक है। तो अब आप चाहे वाईफाई से फ़ोन कनेक्ट करिए या फिर आप मोबाइल डाटा से करिए, आपको वो दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। इसके बाद आप बैक कर लीजिए सिंपली, ओके। और यहाँ पे अब जब आप अपना snapchat ऐप ओपन करेंगे, चलाएंगे, तो आपको वो समथिंग वेंट रॉन्ग टाइप से कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।